जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आज बहुत ही उत्तम और बहुत ही अच्छा विषय आप लोगों के लिए लेकर के आई हूं कि जिनका गुरु यानी देवगुरु बृहस्पति जिनके खराब है, शादी जिनकी नहीं हो रही है, जिनको पता ही नहीं है कि उनका बृहस्पति खराब है, उनके लगन में क्या खराबी है, उनके विवाह योग में क्यों उनके विलंब हो रहा है, आज उन सभी टॉपिक पे बात करेंगे। और बहुत ही अच्छा इसके आपको लक्षण बता देती हूँ कि अगर देखिए जीवन में एक बार शादी तो होनी ही होनी होती है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी शादी बहुत देरी से होती है और देरी से शादी जब होती है तो तब तक व्यक्ति के मन में जिसकी शादी नहीं हो रही है, बहुत सारी कुंठाएं घर कर जाती है, कॉन्फिडेंस लो हो जाता है और समाज को देखने का उसका नजरिया जो है वो बदल जाता है। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो टॉपिक है कि शादी में विलंब क्यों आ रहा है, या हमें लाइफ में लग्जरी क्यों नहीं मिल रही है, या हमें जो सुख सुविधा हमें पति या पत्नी से मिलनी चाहिए। इवन मैरिड लोगों के लिए भी है कि जिनसे हमें सुविधाएं मिलनी चाहिए वो हमें क्यों नहीं मिल रही है। तो आज कुछ नोट्स आप लोगों के लिए मैंने बनाए थे, वो आप लोगों को बताती हूँ कि अगर आपका गुरु खराब है तो उसके क्या लक्षण हो सकते हैं। तो लक्षण नंबर एक, अगर आपके चोटी के बाल जो है वो झड़ने शुरू हो जाए तो इट मीन्स आपका गुरु खराब है, ये अशुभ गुरु के लक्षण है। माला अगर बहुत ज्यादा पहनने की आदत है आपको तो इट मीन्स आपका जो है गुरु का जो है वो अशुभ घर है। अभी इस समय जो आपकी जो अशुभ दशा चल रही है, अगर आपका सोना बार बार खो जाता है या चोरी हो जाता है तो भी आप पर गुरु की अशुभ लक्षण जो है वो दिखाई देते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे अगर आपकी शिक्षा जो है वो बीच में अधूरी रह जाए या आपकी शिक्षा में बार बार रुकावटें आती हों या आपने हायर एजुकेशन लेने में आपको बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा हो तो उस समय भी आपके खराब गुरु के लक्षण होते हैं जो कि अशुभ लक्षण है, या आप जो है आपका जो प्रभाव है वो खत्म हो जाए। तो ये जो टॉपिक्स आप लोगों को बता रही हूँ बहुत ही अच्छे टॉपिक्स हैं जो कि हमारे शास्त्रों में लिखे गए हैं। अभी इसका या आपकी शादी ना हो रही हो, आपकी शादी में विलंब हो रहा हो, बार बार कोई आपको देखने आता हो, लड़के वाले लड़की वाले, और आपकी शादी ना हो रही हो, ऐसे में बहुत सारे जो है घर आपके बताते हैं कि आपको इन चीजों से दिक्कत हो सकती है। दूसरा जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रही हूं कि इससे कैसे बचाव किया जाए, तो इसका जो उपचार है वो बहुत सरल विधि से अगर हम करें तो बहुत अच्छे इसके रिजल्ट आते हैं। अगर आपका गुरु खराब है तो आपको विष्णु भगवान की पूजा जो है उसको उस उनकी पूजा करनी चाहिए और पीपल के जो पौधा है या पीपल का जो वृक्ष आप देखते हैं उसको जल जरूर देना चाहिए। मस्तक पर हमेशा हल्दी या केसर का तिलक करके रखना चाहिए। झूठी गवाही देने से बचना चाहिए। कार्य प्रारंभ करने से पहले अपनी नाक साफ कर लें। स्वर्ण की अंगूठी जो है वो अपने गुरु को दान करें और चने की दाल का प्रयोग करें और पीला वस्त्र भी आप किसी को दान में दे सकते हैं। इसके अलावा गुरु की पीड़ा को शांत करने के लिए आप जल में शक्कर और गुलर और सरसों, पीले पुष्प, हल्दी, शुद्ध मधु तथा नवीन कोपलों आदि को डालकर स्नान करना चाहिए। हल्दी, एक चुटकी हल्दी अगर कुछ नहीं आपको मिल रहा है तो आपको एक चुटकी हल्दी डालकर तो स्नान अवश्य ही करना चाहिए। उस दिन पीले रंग के आपको वस्त्र पहनने चाहिए, जिससे देवगुरु बृहस्पति खुश होते हैं और हमारी शादी के जो है योग खुल जाते हैं। इसके अलावा कुछ एक और जो आसान टिप्स है जो करने में बिल्कुल इजी रहेंगे वो आप लोगों को बता रही हूँ। तो अगर आप वो करते हैं तो उससे भी आपकी जो है शादी के योग खुलते हैं और आपका जल्द से जल्द विवाह भी होता है। बृहस्पतिवार को आपको उपवास जरूर रखना चाहिए। ललाट पर केसर का तिलक जरूर लगाना चाहिए। अपनी नाक को हमेशा साफ रखना चाहिए। नाभि के ऊपर यानी जो हमारा जो पेट है उसकी जो नाभि है, नाभि के ऊपर और नाभि के पीछे रीढ़ की हड्डी में केसर या नारंगी वस्तु का लेप करना चाहिए। तो ऐसा करने से जो है हमारे ग्रह शांत होते हैं। वास्तु, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमेरोलॉजी से रिलेटेड कोई भी आप अगर समस्या या परेशानी में है तो नीचे दिए गए नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं, या आपके विवाह के योग नहीं बन रहे हैं तो भी आप हमसे संपर्क करके राय जान सकते हैं कि कैसे आपकी कुंडली में कौन सा घर है जो खराब हो रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे दिए गए जो सब्सक्राइब का बटन है उसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और एक शेयर उसके लिए जिनकी शादी नहीं हो रही है तो उनको जरूर ये शेयर करें कि कहीं कोई ये अशुभ लक्षण उनमें तो नहीं दिखाई दे रहे हैं, कहीं ये कारण तो नहीं है जिस वजह से उनकी शादी नहीं हो रही है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज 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 लाइक जरूर करें। जय माता दी, आप सभी का दिन शुभ हो।